आ, नमस्कार दोस्तों, property investment in today's times June 24 का टाइम आ गया है and I have been conducting my workshops for a long time, webinars on this, but मैं आज वीडियो के माध्यम से ये वाली ओपिनियन रखना चाह रहा हूँ आप लोगों के साथ। अगर इंडियन realestate में आपको इन्वेस्ट करना है आज के टाइम पे, तो कुछ चीज़ों में कहाँ इन्वेस्ट करने से पहले जो मैं बताना चाहूँगा, कहाँ नहीं करना है वो मैं बता देता हूँ। Please do not invest in commercial, in any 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 commercial, ठीक है। एंड ऑफिस में इसमें भी नहीं करना है। अब बोलेंगे अरे नहीं नहीं, वहाँ रीट्स जो टॉप तीन हैं इंडिया के, उनका परफॉर्मेंस पाँच साल से देख लो, उनकी वैकेंसी रेट्स देख लो। ब्रुकफील्ड का है, एम्बेसी ग्रुप का है, माइंड स्पेस का है, और उनका rental yields are coming just six, six and half percent only and no capital appreciation has happened in all three of them. एक दो में तो लॉस चल रहा है पिछले पाँच साल से। तो ये हमारे best of the best commercial का हाल ये है। तो स्पेकुलेशन में मत फंस जाना। अब आ जाते हैं कि क्या चीज़ अच्छी है। मेरे हिसाब से अभी भी रेजिडेंशियल बहुत अच्छा है। Residential has done perform very well, rental yields have gone up. But अभी इन्वेस्टमेंट में अगर हम देखें, गुड़गांव मार्केट के हिसाब से देखें तो चीज़ें बहुत कम मिलेंगी अभी, क्योंकि सब कुछ ही चार पाँच छः सी आर का हो गया है। तो नॉर्मल आम आदमी फील्स प्राइस्ड आउट। तो आप लोगों के लिए ऑप्शंस कुछ रहेंगे जी, बैंगलोर में रहेंगे, पुणे में रहेंगे, चेन्नई में रहेंगे, कोलकाता में रहेंगे। You will have to take a pick. I know it's very difficult for a North Indian to tell his father कि मैं तो जी पुणे में ले रहा हूँ, बैंगलोर में। वो कहेगा बावड़ी पूछ गया है कभी, वहाँ रहेगा तो कौन संभालेगा। This is a, ये चार क्वेश्चंस के जवाब मैं दिलाता हूँ। वेबिनार आप जुड़ सकते हैं, कमेंट सेक्शन के अंदर आपको एक वेबिनार इन्फो ग्रुप होगा। कोई चॉइस नहीं है जी। पिताजी को लो पापा सत्तर लाख की अस्सी लाख की कोई प्रॉपर्टी दिला दो कहीं और, तो प्लॉट ले लेना। कहाँ ले लें प्लॉट? जींद में कितने का रेट है वहाँ पे, और वहाँ क्या रेंटल यील्ड आएगी और क्या अप्रिसिएशन होगा। कहाँ खरीदे वो? हिसार में खरीदे, रोहतक में खरीदे, फरीदकोट, फिरोजपुर, कहाँ खरीदे वो? समस्तीपुर, बलिया, आरा वाला कहाँ लेगा? सुपौल वाला किधर क्या कहाँ लेगा आप बताओ? रॉबर्ट्सगंज वाला कहाँ लेगा? बस्ती वाला कहाँ लेगा? अमरोहा वाला कहाँ लेगा? वो वहाँ, वहाँ के लोग जो बड़े शहरों में आ गए हैं और उन यूपी बिहार में नहीं जाने वाले। फतेहाबाद में कितने लोग सेटल होना चाहते हैं आप मुझे बताना, हरियाणा में जगह नहीं, I belong to that place, but do you want to settle there? Will is your job there? नहीं, my parents are staying there, but their assets are already there. तो आप कहाँ खरीदोगे साठ सत्तर अस्सी लाख जो आपका बजट है? तो आपके बजट में जो चीज़ें हैं उन शहरों में है नहीं जहाँ आप ले लेना चाहते हैं, और जो आपके पैतृक शहर हैं वहाँ ऑलरेडी पैतृक प्रॉपर्टी लेके बैठे हो। तो आने वाले टाइम में आप लोगों को चीज़ें समझनी होंगी। आने वाले टाइम में प्रॉपर्टी मैनेजमेंट फर्म्स आएंगी, जोलो है, नेस्टअवे है, स्टैंजा लिविंग है, ओयो लाइफ है, और बहुत इस तरह के स्टार्टअप्स आ रहे आने वाले हैं अगले तीन से चार से पाँच साल में। टॉप बिल्डर्स अपने खुद के वर्टिकल्स मैनेजमेंट फर्म्स के करने वाले हैं, इससे realestate पर से अच्छा करेगी। अमेरिका में, कनाडा में ये चीज़ें होती हैं already, where they only manage, किराए पे चढ़ाना, ये करना वो करना, वही काम करता है। अक्रॉस मैं एक साइड में रहता हूँ गुड़गांव के, दूसरी साइड में प्रॉपर्टी है, वो भी कोई मैनेज ही करता है, खुद कोई नहीं जाता आज के दिन। तो अब वो प्रॉपर्टी पुणे में है, अहमदाबाद में है, कोलकाता में है, चेन्नई में है, बेंगलोर में है, हैदराबाद में है, कहीं भी है, मैनेज करी जा सकती है। Is the message. एक अच्छी जगह आपने ले ली, एक अच्छे टिकट साइज़ में। येस, पैसे कमाना आसान नहीं है, येस ये डिसीजन मेकिंग लेनी पड़ेगी, and yes lot people are taking and they are benefiting, क्योंकि वहाँ रेंटल यील्ड्स हाई हैं, कैश फ्लो पॉजिटिव प्रॉपर्टीज़ हो जाती हैं, पेमेंट प्लान बहुत अच्छे हैं, and properties are not speculative. You will get a return of 10 to 12% in absolute returns. Since your money goes like 25% per year over 4 years, your returns will be 16 to 70% if you do it on Excel. You still don't sell them, you hold them, and then the capital appreciation, even it falls down to 7, 8, 9%, which is inflation linked, then the rental yield of 5 to 6% kicks in. Yes, 5 to 6%. Then the combined uh, return is still 13-14%. Initially it was 18%. You put this on Excel, 15 years it becomes 15%. अब ये मैंने ऐसे अंग्रेजी बोल दी, ये कर दी, एक्सेल शिक शिक कुछ दिखाई नहीं, तो इसीलिए है उन्हीं लोगों के लिए जिनको समझ में आती है बातें, क्योंकि मैं यहाँ पे सबको समझाने वाला नहीं हूँ, बहस में डलने वाला नहीं हूँ। आपके लिए म्यूचुअल फंड सही है, जाओ म्यूचुअल फंड में डाल लो। म्यूचुअल फंड में एक लड़का मुझे कहता है, गुरुजी बिल्कुल सही कहते हो, म्यूचुअल फंड की मैं उनतीस साल का हूँ, दस बार गुल्लक फूट चुकी है मेरी। कहता है वो जाती ही नहीं, कहता घर खरीद लेता तो अब तक अच्छा था, क्योंकि जाके कौन कमरा बेचता है, बाथरूम बेचता है, या कोई ऐसा पूछता है कि किचन का एक मैं सिंक बेच दिया मैंने, मेरे को ज़रूरत पड़ी, गुल्लक टूटती नहीं ना, realestate की गुल्लक टूटती नहीं, आपने ले ली तो ले ली, उससे फिर जब रेंटल आता है उस रेंटल से आप कुछ भी कर सकते हैं, म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट कर सकते हैं, ईएमआई दे सकते हैं, इनकम टैक्स का रिबेट ले सकते हैं, सारे काम हो सकते हैं, और फिर उससे कई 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 प्रॉपर्टी ले सकते हैं। ये रॉबर्ट कियोसाकी ने पंद्रह हज़ार प्रॉपर्टी कैसे खरीदी है, सेम मॉडल ही तो है, rich dad poor dad follow करो, इतना डायरेक्टली ईजी नहीं है वो जैसा अमेरिका में है, लेकिन भाई पंद्रह हज़ार नहीं हो सकती, लेकिन पंद्रह साल में पंद्रह प्रॉपर्टी ज़रूर हो सकती है, इतना मैं भी वादा कर रहा हूँ। टूवर्ड्स this बहुत चीज़ें मैं सिखा रहा हूँ। सून मैं लॉन्च कर रहा हूँ ramp two realestate mentoring program wherein I teach realestate. अच्छी खासी फ़ीस है उसकी, कोर्स है दो घंटे का, आ, एक क्लास है, ऐसी सात से आठ से नौ क्लास रहेंगी। अगर आप वो ज्वाइन करना चाहते हैं उसमें आप एक बहुत बेहतरीन इंडिया के realestate कंसल्टेंट बन सकते हैं, नंबर टू या थ्री बन सकते हैं। वन मैं ही रहूँगा, टू थ्री मेरे में स्टूडेंट्स में से कोई रहेगा, तो आप भी बन सकते हैं। तो उसमें सब चीज़ सिखाई समझी जाती है, because why that is very important for you people to join that course is that you will be witness to seventy to hundred crore का realestate transaction in your own life of your own people, that is you yourself, your parents, your in-laws, your relatives, your brother, your children, your own transactions. जैसे कहते हैं दो करोड़ का फ्लैट बेचा फिर खरीद लिया तो चार करोड़ का ट्रांजैक्शन हो गया। पिताजी की कोई डेढ़ करोड़ की प्रॉपर्टी बिकी, फिर कुछ एक करोड़ की खरीदी तो ढाई करोड़ का ट्रांजैक्शन हो गया। अगले चालीस साल में जो भी मुझे सुन रहा है अभी और जिसकी उम्र अभी चालीस से कम है और आप मुझे सुन रहे हैं अभी, तो अगले चालीस साल में आप अस्सी नब्बे सौ करोड़ के ट्रांजैक्शन देखोगे। तो अगर उसके बारे में आपने सीख लिया अच्छे से तो आपका कितना पैसा वसूल है। तो जो भी रैंप टू के लिए ज्वाइन करना चाहते हैं, मेरी इसी महीने स्टार्ट होने वाला है वो कोर्स, तो रैंप टू लिख सकते हैं। टू इसलिए क्योंकि वन हो चुका है। तो रियल एस्टेट मेंटरिंग प्रोग्राम है wherein you can start earning from real estate. जान वैसे तो सैकड़ों फ़ायदे होंगे, पर रियल एस्टेट से कमाना सीख जाओगे, you will stand out in the market. ये चलते फिरते ऐसे लोग नहीं होगे आप, मतलब आपकी लेवल बहुत हाई हो जाएगा, आपको जॉब भी लग सकती है उस लेवल पे। मैं कोई गारंटी नहीं कर रहा, बट आपका लेवल जो रियल एस्टेट में काम करते हैं फर्म्स में, उनसे बहुत ऊपर होगा, बहुत ऊपर होगा। प्रैक्टिकल वो चीज़ बताऊंगा, नहीं तो गारंटी करो। गारंटी सिर्फ एक चीज़ की कि हम ये संसार छोड़ के सब चले जाएंगे, इसके अलावा कोई गारंटी देता हो तो वो गलत दे रहा है। तो मैं कोई गारंटी नहीं दे रहा, ना मैं सिलेबस बता रहा क्या है, मैं सिर्फ बोल रहा हूँ तुम ग्रेट बन जाओगे, बस इतना ही बता रहा हूँ। लोग कहते हैं नहीं नहीं सिलेबस बता, कोर्स कंटेंट, कोर्स कंटेंट ही सबसे बड़ा पैसे का वो है। वो मैंने वो बता दिया, तो वो बताने के लिए मैं पैसे लूँगा आपसे। आपको कोर्स कंटेंट सुनना है कि क्या पढ़ाया बताया समझाया जाएगा, उसके लिए भी मैं पैसे लूँगा, और उतने ही पैसे लूँगा जितनी कोर्स की फ़ीस है। तो कोर्स ही अटेंड कर लो, ठीक है। <laughs> अब तू यार बड़ा एटीट्यूड है, हाँ जी है, थोड़ा सा थोड़ा बहुत हो जाता है, क्या करें, क्योंकि ये एक लीप ऑफ फेथ रहता है चीज़ समझने और सीखने में। कोई नहीं सिखा रहा, कोई नहीं बता रहा, मार्केट में इस तरह की चीज़ अवेलेबल नहीं है। मैं प्रैक्टिकल बताता हूँ और पूरे कोर्स में एक स्लाइड देखने को नहीं मिलेगी। कहीं सोचो कि कुछ स्टडी मटेरियल मिल जाएगा या स्लाइड मिल जाएंगी, ये भी नहीं मिलेगा, ये भी एक गारंटी है। बिल्कुल देसी जैसे मैं बोल रहा हूँ ऐसे ही बोलूँगा। हाँ, आप नोट्स बनाएंगे, रिकॉर्डिंग ज़रूर मिल जाएगी, रिकॉर्डिंग ज़रूर मिल जाएगी एंड आप अपने नोट्स बना सकते हैं और रिकॉर्डिंग से दोबारा बना सकते हैं। तो वो आई होप ये अच्छा मौका है गर्मियों में सीखने का कुछ, एंड uh, जुड़ सकते हैं सब लोग। Thank you very much. Go for properties which are less than one C R is the advice. Go for properties which are less than one C R. कहीं मिल जाए बढ़िया शहर में, बढ़िया लोकेशन में, बढ़िया बिल्डर की, ले लो। You can't go wrong in them. नहीं नहीं ऐसे कौन संभालेगा देखेगा, पैसा कमाना कभी आसान नहीं है। चालीस पचास हज़ार रुपये की नौकरी में सुबह से शाम जाती है जनता, तीस दिन और फिर तीन सौ पैंसठ दिन। तो अगर प्रॉपर्टी है वो अप्रिशिएट हो रही है तो कभी वहाँ पे भी जाना पड़ेगा, टेक्नोलॉजी के माध्यम से ख्याल रखा जा सकता है। और एक प्रॉपर्टी जब आदमी लेता है तो ज़ोर लगता है, जब दस पंद्रह ले लेता है तो वो अपने में काम हो जाता है। तो बजाय पाँच पाँच छः छः सात सात सी आर की कहीं लेने की, एक जगह अगर इन्वेस्टमेंट के लिए लेनी है तो पाँच जगह एक एक सी आर की ली जा सकती है या सात जगह अस्सी अस्सी लाख की ली जा सकती है। उन्हें कभी भी बेचा जा सकता है, लिक्विडिटी हाई होती है, रेंट पे भी जल्दी चढ़ते हैं बिकॉज वो नी बॉटम ऑफ द पिरामिड वाली होती हैं प्रॉपर्टीज़, फुल्ली फर्निश करके रेंट्स भी अच्छे आते हैं। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, लाइक कर लें, दिए हुए नंबर पे रैंप टू लिख सकते हैं अगर रियल एस्टेट मेंटरिंग प्रोग्राम जुड़ना चाहते हैं। और चैनल ये इन्फो वेबिनार जो वैसे होते हैं, फ्री होते हैं, वो अटेंड करना चाहते हैं तो कमेंट सेक्शन में आपको एक इन्फो वेबिनार ग्रुप मिलेगा, उसको आप ज्वाइन कर सकते हैं। Thank you very much.